हलो दोस्तों कैसे आप लोग जियाभी में 2024 के लिए IABF ने registration date extend करके till 31st मार्च 2024 कर दिया है अगर आप miss कर चुके हो अभी तक registration करना तो आप अभी कर सकते हो आपके पास time है बहुत सारे student हैं जो registration करने के बाद preparation करते हैं अपने exam जयाभी को ले करके और बहुत सारे student हैं जो date announce होने के बाद करते हैं तो अभी जो student preparation शुरू करते हैं उनके दिमाग में बहुत सारे queries रहते हैं क्या मैं इस बार जयाभी क्रैक कर सकता हूँ क्या मैं अभी दो paper को target करता हूँ अगले बार दो paper को target करूँगा कुछ लोग ऐसे queries भी भेशते हैं कि sir मुझे कुछ important topic दे दो important module बता दो मैं उससे ही preparation करूँगा क्योंकि मेरे पास time नहीं है बहुत सारे लोग नहीं करना चाते हैं कि नहीं time नहीं है business schedule है इसलिए मैं preparation अभी नहीं कर पाऊँगा मैं आपको एक चीज बहुत अच्छे से clear कर सकता हूँ कि JIB को strategically आप अराम से crack कर सकते हैं क्योंकि अब आपके पास time नहीं है आप उतने slavers को cover नहीं कर सकते हो तो जो traditional method of preparation है वो अब काम नहीं आएगा पहले आप क्या करते हो, video lecture सुनते हो, live classes आटेन करते हो, फिर e-books देखते हो, फिर आप mock test लगाते हो तो ये strategy अगर आप follow करोगे तो अगले चार महीने तक slavers cover नहीं होने वाला है अब क्या करना होगा, तो अब आपको reverse gear में preparation करना पड़ेगा तो reverse कैसे करेंगे, अब आप mock test पहले लगाएंगे, mock test लगाने के बाद उसके explanation को analyze करेंगे अगर कोई confusion होता है आपको, तो then you have to go back to e-books e-books से clarification लेना है, या फिर उससे भी ज़्यादा confusion है, deeply जानना है आपको उस particular subject के बारे में, topic के बारे में तब आप video lecture के details को देखे और clarification ले, अभी target दो paper को लेकर के करेंगे, एक evening में और एक morning में morning में अगर आप एक paper IIFS लेकर के चलने हैं, तो evening में आप PPV AFM अभी clear करेंगे अगले 30 days तक आपको target करना है कि ये दो paper clear हो जाए, सबसे पहले आप mock test लगाएंगे, chapter wise, topic wise analyze करेंगे, अगर कोई confusion होता है तो आप e-books में जाएंगे, अगर उससे भी कोई solution नहीं मिलता है तो आप video lecture को देखेंगे, क्योंकि आपके पास time कम है और preparation जादा करना है तो इस strategy से आप 100% syllabus को cover कर सकते हैं और यकीन मानिये कि 60 plus score आप JIB में कर सकते हैं तो आप जरूर से बताइएगा, comments करके कि ये method आपको कैसा लगा, मैं आपके comments का wait करूंगा, all the best